हेलो दोस्तों, आप सभी का all about socius में स्वागत है। और ये samajshastra की इग्नू सीरीज़ है और इसमें आज हम लोग ये इग्नू सीरीज़ है और इसमें आज हम लोग समाजशास्त्रीय विचारक एवं उनकी पुस्तकों के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। तो मैं आप सभी को ये बता दूं कि जो Sociological Thinkers हैं और उनकी बुक्स हम लोग जैसे कि मैलिनोस्की हैं या काम्टे हों या मार्क्स हों, इन सभी की किताबों को जानते हैं। लेकिन बहुत ऐसी इग्नू में जो इग्नू के कंटेंट तैयार किए जाते हैं उसमें इग्नू में बहुत ऐसी पुस्तकों का या समाजशास्त्रीय विचारकों का जिक्र हुआ रहता है जिनके बारे में हम लोग उतने ज़्यादा फैमिलियर नहीं होते हैं या हमें उनके बारे में उतनी ज़्यादा जानकारी नहीं होती है। तो जो भी कंटेंट मैं आप लोगों के सामने प्रेजेंट करती हूँ, इग्नू सीरीज़ की बात मैं कर रही हूँ, तो वो सारे कंटेंट किसी न किसी थिंकर्स के किसी न किसी बुक से लिया गया हुआ रहता है। तो इग्नू के बुक में तो थिंकर्स और उनके बुक्स के नाम मेंशन रहते हैं। जब हम जैसे कि चैप्टर एंड करते हैं और उस एंडिंग के बाद जाके सारे थिंकर्स के नाम होते हैं कि किन किन थिंकर्स की कौन कौन सी बुक जो है वो हमने प्रीफर की है और उससे हमने इस कंटेंट को तैयार करने में मदद ली है। लेकिन वो जो बुक्स और थिंकर्स हैं वो हम लोग डिस्कस नहीं कर पाते हैं। तो मुझे ऐसा लगा कि बहुत ऐसी पुस्तकें होती हैं जो पूछ दी जाती हैं और हम सभी के लिए वो न्यू बुक्स होती हैं, हमें नहीं लगता है कि इस बुक के बारे में हमें पता है या नहीं पता है। तो जो भी समाजशास्त्रीय विचारक इग्नू के कंटेंट में जिनके कंटेंट यूज़ किए गए हैं और उनकी कौन कौन सी बुक को प्रीफर किया गया है, उन्हीं सारी बुक्स और उन विचारकों के बारे में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। तो एक लेक्चर में, लेक्चर बहुत लेंदी नहीं करेंगे क्योंकि ये टॉपिक ही अपने आप में बहुत ज़्यादा लेंदी होता है कि बुक्स याद रखना और राइटर्स याद रखना या थिंकर्स याद रखना रिलेटेड। तो हम लोग एक लेक्चर में ओनली 20-20 20-20 जो किताबें हैं उनका नाम और उनसे रिलेटेड जो थिंकर हैं उनके बारे में डिस्कस करेंगे। तो पहली बुक हम लोग देखते हैं, I think very very easy book है ये, आप सभी को पता है, इंडिया सोशल स्ट्रक्चर। ये बुक जो है MN Srinivas के द्वारा लिखी गई है। तो पहली बुक ये आप लोग नोट करते जाइएगा। मैं अगेन ये बोल रही हूँ कि एक सेपरेट साइड में आप लोग इसको नोट्स कर लीजिएगा क्योंकि ये बीच बीच में मैं 20-20 किताबों का डिस्कस करती रहूँगी और इग्नू के बुक में जितने थिंकर्स और उनकी किताबों का जिक्र किया गया है वो सारा आप लोगों का कवर हो जाएगा इसमें। इसलिए इसके लिए एक सेपरेट कम से कम ये हम कह सकते हैं 20-25 पेज का सेपरेट पोर्शन आप लोग बना लीजिएगा, जिसमें सिंपली इंडिया सोशल स्ट्रक्चर लिख दिए, आगे MN Srinivas लिख दिए, तो आप लोगों के बुक्स के नेम और थिंकर्स का कलेक्शन हो जाएगा। अगला बुक हम लोग देखते हैं सोशियोलॉजी इन इंडिया। ये बुक है DG Mandelbaum का। अच्छा, यहाँ पे मैं ये भी बता दूं कि बहुत सारी किताबें आप लोगों को ऐसी देखने को मिलेगी जो कि बाहर आप लोगों को पुस्तकों में नहीं मिलता है। हम यही कहेंगे न के बराबर, शायद ही कोई बुक आप लोगों को देखने को मिलेगी तो मिलेगी, नहीं तो नहीं मिलेगा। यहाँ पे जैसे कि आप लोग फील करेंगे, आप लोग जब मैं डिस्कस कर रही हूँ तो फील करेंगे इसमें से बहुत सारी बुक्स के नाम आप लोगों को नहीं पता होंगे या ना ही उससे रिलेटेड थिंकर पता होंगे, लेकिन ये इग्नू के बुक में मेंशन किए गए हैं। ओके, नेक्स्ट बुक हम लोग देख लेते हैं। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं on nature of caste in India, ये TN Madan की लिखी गई बुक है। तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट बुक है, इसलिए आप लोग इसको ज़रूर ध्यान रखिएगा। ओके, ये बुक आप लोग देख सकते हैं मैके मैरियट का है, M Marriott, interactional and attributional theory of caste ranking. ये एक अपने आप में इम्पॉर्टेंट बुक हो जाती है और I think कि आप लोगों में से बहुत कम लोगों को ही इस बुक के बारे में पता होगा। तो interactional and attributional theory of caste ranking जो है वो मैकी मैरियट की है। ओके, नेक्स्ट बुक हम लोग देखते हैं कंटेक्सचुअलाइजिंग कास्ट। ये भी एक डिफरेंट बुक आप लोगों को मिल रही है। कंटेक्सचुअलाइजिंग कास्ट जो है वो SM Chatterjee और यू शर्मा के द्वारा लिखी गई है, तो ये आप लोग ज़रूर ध्यान रखिएगा। ओके, नेक्स्ट बुक हम लोग देखते हैं child labour in India. Child labour in India जो है ये JC Kulshreshtha की बुक है, तो ये भी आप लोगों को एक डिफरेंट थिंकर डिफरेंट बुक का नाम यहाँ पे दिख रहा है। ओके, नेक्स्ट बुक देखते हैं women and society in India. ये बुक अपने आप में इम्पॉर्टेंट बुक है। Women and society in India, जब भी हम महिलाओं के जो सेक्शन में हम पढ़ते हैं सोशियोलॉजी में, तो उसमें एक ये इम्पॉर्टेंट बुक हो जाता है और ये बुक लिखी गई है N Desai और M Krishna राज के द्वारा। ओके, नेक्स्ट बुक हम लोग देखेंगे social situation of the aged in India. जो एजेड पर्सन होते हैं उन पे ये बुक लिखी गई है। तो social situation of the aged in India ये बुक जो है AS Kohli के द्वारा लिखी गई है। ये भी बुक आप लोगों को बिल्कुल डिफरेंट बुक लग रही होगी। ओके, नेक्स्ट बुक हम लोग देखते हैं Beyond Ambedkar essays on Dalits in India एक इम्पॉर्टेंट बुक है ये, और ये लिखी गई है एन राम के द्वारा। मेरा मेन मकसद जो है वो यही है कि आप लोगों को मैक्सिमम इंफॉर्मेशन दे सकूं। तो मैं आप लोगों को पता है कि कोई ऐसा तो है नहीं कि मैं कोई ऑनलाइन क्लासेस इस तरीके से पेड लेती हूँ कि हाँ मुझे अपने स्टूडेंट्स को अच्छे से पढ़ाना है और बाकी सारे लोगों को कंप्लीट नॉलेज नहीं देना है या कंप्लीट जानकारी नहीं देनी है, इन्फॉर्मेशन नहीं देना है। तो मेरा तो मेन मकसद ही यही है कि मैं जितने आप लोग ऐसे हमारे साथी हैं कि जिन लोगों को कंटेंट अवेलेबल नहीं हो पाता है और जो लोग पेड क्लासेस भी नहीं ले पाते हैं या दूर दराज के गांव में रहते हैं, बहुत लोग ऐसे होते हैं जिनके पास कंटेंट अवेलेबल नहीं हो पाता है, बुक्स नहीं मिल पाती हैं, या फिर और भी बहुत सारे इश्यूज होते हैं कि उनके पास अच्छे कंटेंट का एक्सेस नहीं हो पाता है, तो उन लोगों के लिए ये मेरा जो क्लास है ये एक कहेंगे कि डेडिकेटेड, उनको समर्पित क्लास है कि मैं यही चाहती हूँ कि मैक्सिमम जो इन्फॉर्मेशन है खास करके सोशियोलॉजी से रिलेटेड वो आप लोगों तक पहुँचे। तो इसके लिए मैं भी डिफरेंट टाइप से सोचती रहती हूँ कि किस तरीके से मैं लेक्चर लाऊं कि जिससे आप लोगों को मैक्सिमम इन्फॉर्मेशन मैं दे सकूँ। अगला बुक हम लोग देखते हैं tribal life in India. Tribes पे अगर देखा जाए तो बहुत सारे थिंकर्स ने बुक लिखी है और बहुत कंफ्यूजिंग भी हो जाता है, जैसे कि घुरिये ने लिखा है, बोस ने लिखा है, तो कुछ कुछ ऐसे बुक्स हैं जो कि कंफ्यूज कर जाती हैं। लेकिन आप लोग यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, tribal life in India, tribal life की बात किसने की है तो ये एन.के. बोस ने की है। वहीं पे अगर हम घुरिये की बात करें तो इनकी बुक the scheduled tribe की है, the scheduled tribe, ये बुक GS Ghurye की लिखी गई है। तो ट्राइबल लाइफ इन इंडिया की बात होगी तो बोस होंगे, the scheduled tribe होगा तो GS Ghurye होंगे। ओके, एक बुक और भी ट्राइबल्स पे लिखा गया है, ये है forests and tribals, forests and tribals, ये NC Basu के द्वारा लिखा गया है। तो ये बुक आप लोगों को एक डिफरेंट बुक दिख रही होगी, ये ज़रूर आप लोग ध्यान रखिएगा। ओके, एक ट्राइबल पे और बुक हम यहाँ पे देखेंगे, प्लानिंग फॉर ट्राइबल डेवलपमेंट, ये BD Sharma के द्वारा लिखी गई है और ये भी बुक अपने आप में इम्पॉर्टेंट बुक है। ओके, नेक्स्ट बुक हम लोग देखेंगे, एक वेरी वेरी इंपॉर्टेंट बुक हम कह सकते हैं और ये थिंकर भी आप लोगों के लिए नए हैं, TB Satyamurthy करके।
बुक जो है अपने आप में बिल्कुल इंटायरली डिफरेंट है, बट चूंकि ये हमारे रीजन, रिलीजन, जेंडर, कल्चर से रिलेटेड है और इंडिया के बारे में है, तो ये हम लोगों को जानना इम्पॉर्टेंट हो जाता है। तो आप लोग को बुक यहाँ पे दिख रही है, region, religion, gender and culture in contemporary India. अच्छा, आप लोगों में से अगर ऐसे कुछ साथी हों हमारे कि जिनको हिंदी में अगर प्रॉब्लम होती हो, तो मैं जो बोल रही हूँ, चूँकि बुक्स के नाम मैंने हिंदी में लिखे हैं लेकिन ये इंग्लिश वर्ड का ही ट्रांसलेशन हिंदी में है, तो आप लोग चाहिए तो उसे इंग्लिश में आप लोग अपने सहूलियत के हिसाब से लिख सकते हैं। जैसे अभी मैंने बोला region, religion, gender and culture in contemporary India, तो आप लोग इंग्लिश में भी लिख सकते हैं। थिंकर का नाम जो है वो टीवी सत्यमूर्ति है। ओके, नेक्स्ट बुक हम लोग देखेंगे the politics of backwardness. The politics of backwardness जो बुक है ये है पी वे पनंदिकर पई। तो ये अपने आप में एक डिफरेंट थिंकर भी हैं। वी.ए. पनंदिकर पई की बुक है the politics of backwardness. Okay, next book हम लोग देखेंगे ई जेलियट की बुक है from untouchable to Dalit. Very very important book है, ये आप लोग ज़रूर ध्यान रखिएगा। एक different book, important book, thinker का नाम भी बिल्कुल आप लोगों को डिफरेंट दिख रहा है। तो from untouchable to Dalit E Jeliot के द्वारा लिखा गया है। ओके, नेक्स्ट बुक हम लोग देखेंगे Dalit and democratic revolution. Dalit and democratic, जो डेमोक्रेटिक रिवोल्यूशन हुआ है उस पर ये बुक दलित से रिलेटेड लिखा गया है और ये एक इम्पॉर्टेंट बुक हो जाता है क्योंकि एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट थिंकर की ये बुक है और थिंकर हैं गेल ओमवेट। आप लोगों को अगर नहीं पता हो तो मैं बता दूं कि मैंने गेल ओमवेट पे लेक्चर भी बनाया है और आप लोग चाहिए तो उनका लेक्चर जाके समझ सकते हैं, सुन सकते हैं, वहाँ से आप लोग देख सकते हैं। Okay, beyond Ambedkar essays on Dalits on sorry essays on Dalits in India. तो I think ये रिपीट हो गया है बुक, ऑलरेडी हम लोग डिस्कस किए थे। Beyond Ambedkar essays on Dalits in India, ये एन राम के द्वारा लिखी गई है। ओके, नो प्रॉब्लम, एक बार हम लोग फिर से इसको रिवाइज कर लिए। नेक्स्ट बुक हम लोग देखते हैं cultural revolt in a colonial society. Very very important book है और ये बुक भी गेल ओमवेट के द्वारा लिखी गई है, तो ये आप लोग ध्यान रखिएगा। ओके, नेक्स्ट बुक हम लोग देखते हैं Class and class conflict in industrial society. तो चूँकि मुझे लगा कि सारे के सारे बुक्स बहुत ही ऐसे अननोन जैसे ही नहीं होने चाहिए, तो आर एन डेरेनडार्फ की आप सबको पता है कि आर डेरेनडार्फ की एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट बुक है जो कि विभिन्न परीक्षाओं में पूछी गई है। तो class and class conflict in industrial society, तो ये बहुत ही ईजी है याद करना। क्लास एंड क्लास कन्फ्लिक्ट की बात करते हैं किस में, इंडस्ट्रियल सोसाइटी में, और ये है राल्फ डेरेनडार्फ। तो दोस्तों आज हम लोग जो इम्पोर्टेंट कुछ बुक्स हैं और उससे रिलेटेड जो समाजशास्त्रीय विचारक थे, ओके, यहाँ पे आप लोग ध्यान दीजिएगा, ये एक मिस टाइपिंग हो गया था, मैंने ध्यान नहीं दिया रिकॉर्डिंग में, तो ये आप लोग उसको, चूँकि ये हेडिंग है तो आप लोग चाहिए तो छोड़ सकते हैं। ओके, तो हम लोग इसी तरीके से नेक्स्ट लेक्चर में 20 थिंकर्स पे उनकी महत्वपूर्ण पुस्तकें कौन सी हैं, और ऐसे नॉर्मल पुस्तकें नहीं जो कि हम लोग नॉर्मल पढ़ते हैं, और किसी भी बुक में जिन थिंकर्स और बुक्स का नाम दिया गया है उसके बारे में न चर्चा करके, बल्कि मैं उन्हीं किताबों को यहाँ पे मेंशन करूँगी जो कि थोड़े डिफरेंट बुक्स हैं और जो हम लोगों को नॉर्मली और भी किसी टेक्स्ट बुक में नहीं मिलता है या कॉम्पिटिटिव बुक्स में नहीं मिलता है, तो उनकी जो किताबें हैं और उनके थिंकर्स का नाम है उसको हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे। I hope कि ये जो मेरा एक अलग तरीके से सोचने का नज़रिया रहा वह आप लोगों को काफ़ी कुछ हेल्प करेगा, खास करके जो थिंकर्स और उनके बुक्स का जो पोर्शन होता है उसमें। धन्यवाद।